लौकी, दूधी और घिया, इसके kofte की सब्जी अक्सर घर में बनती ही है, सब लोग बनाते हैं। पर मैं आज आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे कि आपके kofte बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे और कलर भी कोफ्तों का बहुत अच्छा आएगा। मैं इनको फ्राई करना आपको बताऊंगी कि आपको फ्राई कैसे करना है ताकि ये कच्चे भी ना रहें और इनका कलर भी सुंदर सा कलर आए। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहला टिप तो यही है कि आपको मोटी वाली साइड से कद्दूकस करना है और दूसरा आपको घिया जो कोफ्तों के लिए आप लोग हैं ना, तो मोटी घिया लेना, पतली कच्ची घिया मत लेना, मोटी वाली घिया लेना। अब हमने तेल यहाँ पे पहले ही गरम करने के लिए रख दिया, क्योंकि अगर हम तेल बाद में चढ़ाएंगे तो घिया पानी छोड़ देगी। अब हमने इसमें डाला है हींग, बेसिक से मसाले डालेंगे और इसमें डाली है लाल मिर्च और इसमें हम धनिया पाउडर भी डालेंगे और डालेंगे इसके अंदर नमक। अगर हम इसमें पहले ही मसाले डाल देते और तेल बाद में गरम करते ना, ये मैंने थोड़ी अजवाइन डाली है, तेल बाद में गरम करते ना तो ये घिया पानी छोड़ देती, उससे क्या होता बेसन ज़्यादा लगता। अगर कोफ्तों में बेसन ज़्यादा होता है ना तो कोफ्तों में घिया का टेस्ट ही नहीं आता। तो तेल आपने पहले गरम करने के लिए चढ़ा देना। अब जिस जितना बेसन इसमें ऐड हो जाए उतना आप ऐड करना और तुरंत ही जैसे ही आप बेसन ऐड करोगे तो एक तो बेसन इसमें कम लगेगा, घिया ज़्यादा लगेगी, तो सब्जी टेस्ट में बहुत अच्छी आएगी, घिया का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा kofte का। अब थोड़ा सा बेसन मैं यहाँ पर और, और ऐड कर रही हूँ, तो आप अपने हिसाब से ऐड कर लेना, है ना। तो तेल आपने पहले ही गर्म करने के लिए चढ़ा देना है बेसन घोलने से पहले। अब इस तरह से देखिए गाढ़ा गाढ़ा हमारा जो घोल है कोफ्तों का ये बनकर तैयार हो जाए, ऐसा ही हमें घोल चाहिए। और तुरंत ही आपने सारे kofte हैं, सारे kofte आपने फ्राई कर लेने हैं फटाफट। तेल गरम होगा तो जल्दी से आपके फ्राई हो जाएंगे। अब तेल हमने ऑलरेडी गरम कर लिया था और अब हम इसमें kofte हैं वो तल रहे हैं। एक बार जब तेल गरम हो जाए ना तो देखो ऐसे शेप भी बना लेना इस तरह से kofte की। तो जब एक बार तेल गरम हो जाए ना तो उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना और लो फ्लेम पर ही आपने सेकना है, तभी आपके जो घिया है वो अंदर से अच्छी तरह से पकेगी, सिकेगी और जो kofte का कलर है ना वो कलर बहुत अच्छा रहेगा, काला काला सा नहीं होगा। मैंने बहुत से घरों में ghiya ke kofte देखे हैं बनते हुए, जाती हूँ मैं जैसे किसी के घर में उन्होंने सब्जी बनाई तो मैं देखती हूँ कि जो kofte का कलर है ना उनका काला काला सा कलर आता है। तो अगर आप इस तरह से बनाओगे ना तो आपका जो कलर है बहुत ही अच्छा आएगा। देखो फ्लेम मैं दिखा रही हूँ, बिल्कुल मैंने लो कर रखी है और लो फ्लेम पे मैंने ये kofte हैं वो तले हैं। अब kofte हमारे तल चुके हैं, इनको हम निकाल लेंगे लो फ्लेम पर। एक बार तेल गर्म हो गया उसके बाद लो फ्लेम पर हमने ये देखो है ना प्यारा सा कलर।
अब हम इसकी ग्रेवी तैयार करेंगे। तो तेल गरम होने के बाद हमने डाल दिया इसमें प्याज, बारीक कटा हुआ, कसा हुआ भी डाल सकते हैं, कटा हुआ भी डाल सकते हैं, चॉप किया हुआ भी डाल सकते हैं। अब ये प्याज यहाँ पे हमारा भुन चुका है। इस तरह से प्याज अच्छी तरह से भुन जाना चाहिए और प्याज को जितनी लो फ्लेम पे आप भुनोगे ना उतना ज़्यादा टेस्ट देगा। और जब प्याज भुन जाए उसके बाद आपने डालना है लहसुन। अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर देना, पर इसमें लहसुन का टेस्ट अच्छा आता है, जो लोग खाते हैं वो ज़रूर डालिएगा। तो लो फ्लेम पे ही आपने ये मसाला है इसको भूनना है, तभी मसाला अच्छी तरह से भुनेगा और कलर अच्छा आएगा। अब हमने इसमें डाल दिए पिसे हुए टमाटर। इसमें ग्रेवी में मुझे कटे हुए टमाटर अच्छे नहीं लगते हैं, मैं पिसे हुए ही डालती हूँ। तो पिसे हुए टमाटर हमने इसमें डाल दिए। अब मसाले को हम अच्छी तरह से भुनने देंगे और इसमें डालेंगे हम नमक। पहले हमने नमक नहीं डाला था, अब इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। देखा आपने, पहले मैंने टमाटर डाला था और उसके बाद मैं मसाले डाल रही हूँ। तो नमक, हल्दी, मिर्च और धनिया। टमाटर पहले डाल देने से क्या होता है कि जो मसाला है हमारा जलता नहीं है। अगर आप तेल में मसाला डाल दोगे तो क्या होगा कि मसाला हमारा जल जाएगा। तो पहले टमाटर डालिए और उसके बाद आप मसाले डालिए, तो कभी भी मसाला जलेगा नहीं और मसाले की जो रंगत है पकने के बाद बहुत अच्छी आएगी। तो अब मसाला हमारा यहाँ पे भुन रहा है, ये देखिए, तो लगभग मसाला हमारा भुन चुका है। थोड़ा सा और भून लेते हैं। जितना ज़्यादा अच्छा भुनेगा मसाला उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट करेगा। अब तेल अच्छी तरह से, मसाले ने अच्छी तरह से तेल छोड़ दिया है, ये देखिए। बस इसमें अब हम पानी ऐड करेंगे, जितना गाढ़ा आपने खाना हो उतना। बस ये ध्यान रखिएगा कि रखने के बाद जो सब्जी है थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है, तो मुझे बहुत ज़्यादा पतली तो नहीं पसंद आती है, थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी सब्जी ही पसंद आती है। ठीक है, अब इसमें हम उबाल मारेंगे, यानी उबाल आने देंगे। तो फ्लेम को एक बार तेज़ कर देंगे और जब एक उबाल आ जाए तो थोड़ा सा लो करके आपने इसको पानी को पका लेना है। पानी अगर कच्चा रहेगा तो भी टेस्ट अच्छा नहीं आएगा सब्जी में, तो पानी को अच्छी तरह से आप पका लेना। अब देख रहे हो पानी हमारा पक पक के कम से कम तीन चार मिनट मैंने पकाया, तो सामने साथ में साइड में तेल इसके आ चुका है। अब हमारे जो kofte थे, जो हमने फ्राई किए थे, वो kofte हम इसमें डाल देंगे। तो ये रखने के बाद भी जो सब्जी है ना थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, तो उसके हिसाब से आप इसमें पानी डाल देना। पर kofte सारा पानी है वो पी लेते हैं। अब तेज फ्लेम को तेज़ कर लेंगे और फिर थोड़ा सा मीडियम करके हम इसको सब्जी को अच्छी तरह से पका लेंगे। पानी हमारा पहले ही पका चुक पका हुआ है और kofte हमारे पहले ही सारे पके हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा आप सब्जी को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बस ये थोड़ा सा पानी हमारा पक जाए। तो इस तरह से आप बना के देखना, सच में बहुत टेस्टी सब्जी बनेगी और सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा। वीडियो पसंद आई हो तो औरों को भी शेयर करना। सब्जी हमारी बनकर तैयार है। मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में।